2024 चुनाव को लेकर के आरजेडी ने भी अब कमर कस लिया। आपको बताते चले कि तेजस्वी यादव के आवास पे एक बड़ी बैठक बुलाई गई। आपको बताते चले कि जिला प्रवक्ता से लेकर के राष्ट्रीय प्रवक्ता तमाम जो आरजेडी के पदाधिकारी है, यानी जो पार्टी के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, उन सबको तेजस्वी यादव ने अपने आवास पे बुला लिया है और सबसे फीडबैक लिया जा रहा है। कहा जा रहा है कि 2024 से पहले यानी एक एक सीटों को लेकर के जिस तरीके से 24 से पहले जो गठबंधन में सीट का निर्धारण किया जाएगा, किस सीट पर आरजेडी अपना दावा ठोकेगी, सबसे तेजस्वी यादव one to one feedback ले रहे हैं। हम तेजस्वी यादव के आवास पे हैं। बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव अपने तमाम जो पदाधिकारी हैं उनसे वन टू वन फीडबैक ले रहे हैं। और आपको बताते चले कि एक तरफ जहाँ नीतीश कुमार लगातार जो है भीम संसद के द्वारा एक तरीके से तमाम लोगों को जोड़ने की मुहिम की, वही अब तेजस्वी यादव ने भी पीछे नहीं हटे। साफ साफ उन्होंने अपने तमाम जो पदाधिकारी है आरजेडी के तमाम जो कार्यकर्ता है, पदाधिकारी है, जिसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है आरजेडी में, अपना फीडबैक देते हैं अलग अलग क्षेत्रों का कि किस तरीके से किस पर किसका प्रभाव ज़्यादा है, किस नेता को लेकर के तमाम जो अलग अलग पदाधिकारी है आरजेडी के उनसे वन टू वन फीडबैक ले रहे हैं। और जाहिर सी बात है कि जिस तरीके से 24 का चुनाव जो है बेहद करीब है, उस कड़ी में उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव अपनी पार्टी की तरफ से अग्रणी भूमिका निभा रहे हैं। एक तरफ जहाँ लालू प्रसाद यादव भी लगातार अपने नेताओं से मिलते रहते हैं, लेकिन इस समय वो अस्वस्थ है, इसकी वजह से कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव पर एक बड़ी जिम्मेदारी है, पार्टी की तरफ से बड़ी जिम्मेदारी। उस जिम्मेदारी को देखते हुए तेजस्वी यादव लगातार बैठक करते रहते हैं और उस 24 को लेकर के भी फिर से एक बार बैठकों का दौर जो है शुरू हो गया। लगातार नीतीश कुमार उधर बैठक करते रहते हैं। इंडिया गठबंधन की जो बैठक है अभी फिलहाल नहीं हो रही है, कहीं ना कहीं अब जो है यानी पार्टी के जो नेता है, यानी आरजेडी के कहले जदयू के लिए तमाम जो पार्टी के अलग अलग जो है इंडिया के जितने भी नेता है सब लोग यानी अपनी अपनी बैठक कर रहे हैं अलग अलग जगह पे, किसी न किसी डेट को किसी न किसी माध्यम से किसी न किसी सम्मेलन के जरिए अपने अपने लोगों से फीडबैक ले रहे हैं। और जाहिर सी बात है कि जब 24 का चुनाव होगा और चुनाव में टिकट की बात आएगी तो उसी कहीं ना कहीं अपने लोगों की एक तरीके से भूमिका दिखाएंगे कि हमारा जो है क्षेत्र में कितनी भूमिका है, उसको देखते हुए एक तरीके से सीट का निर्धारण होगा। लेकिन तेजस्वी यादव भी अब कहीं ना कहीं उस मुहिम में जुड़ गए हैं। अब देखने वाली बात है कि एक तरीके से जहां लगातार जो है जदयू भी अपना वर्चस्व दिखाने की कोशिश में लगे, वहीं तेजस्वी यादव भी अब इसमें पीछे नहीं रहे। वो लगातार अपने पार्टी के तमाम जो सुलझे हुए नेता है, राष्ट्रीय प्रवक्ता से लेकर के जिला प्रवक्ता, सबसे वन टू वन फीडबैक ले रहे हैं। अब 24 को लेकर के किसको टिकट दिया जाएगा, किसका टिकट कटेगा, फिलहाल ये देखने वाले समय में पता चलेगा। लेकिन इतना तो तय है कि तेजस्वी यादव ने भी आरजेडी की तरफ से कमर कस लिया है 24 चुनाव को लेकर के कि किसको चुनाव लड़ाना है, इंडिया गठबंधन में कितने सीट पर आरजेडी अपना दावा करेगी, तमाम मुद्दों को लेकर के आरजेडी की तरफ से एक बड़ी बैठक तेजस्वी यादव के आवास पे चल रही है। अब बैठक खत्म होने के बाद ही पता चलेगा कि आखिर में बैठक से क्या कुछ निकल करके सामने आता है। तब तक धन्यवाद।